गुलबरदाश शहर में जन्तदाश सेकुलर के यूथ लीडर साजित कलियानी के जनम दिन के मौके पर 1 अगस्ट को वाड़ नमबर 27 में मननूर मल्टी स्पेश्यालिटी हॉस्पिटल और आयशा मैटरिनेटी हॉस्पिटल में इलाज करवाने के लिए सीनियर सिटिजन्स को ह वाड़ नमबर 27 के शाजिलानी शादी महल में साजित कलियानी के दोस्त अहबाब महबबत का इजहार करते हुए साजित कलियानी को जनम दिन की मुबारक बात पेश करते नजर आये हैं साजित कलियानी में अपने जनम दिन के मौके पर जनाब नासिर उस्था की सदाराथ में आवाड़ नमबर 47 के बुजरुगों के लिए हेल्थ डिस्कॉंड कार्ट डिस्टिबूशन कैंप और्गनाइज किया था तमाम बुजरुगों को हेल्थ डिस्कॉंड कार्ड के जरि तों तमाम बुजरुगों को हेल्थ डिस्कॉंड का डिस्टिबूट किये गए हैं जनाम नासिर उस्थाद में इस इवन्ड को अर्गनाइज कर आवान की खिदमत करने के लिए साजित कलियानी और उनकी टीम को मबारक बात पेश की है अब आज वे में स्कॉंड लाने फंक्शन हावी के अंदर यहां के महले के तमाम जिम्मदारों ने साजित कल्यानी जनतेल सेकुलर के नौजवान खायत के जनम दिन मनाया और साती साथ यहां पर इस महले के लोगों को गरीबों को मन्नूर हॉस्पिटल और आयशा मैटर्नि के डिसकाउंट कार्ड्स की तक्सीम मे पर किया गया एक वहतरीं कॉंसेटन कैसा साजित कल्यानी और उनके तमाम लॉजवान साथी गहां के अवाम को पाइदा हो, यहां के मरिजों को फाइदा हो यहां के गूबर खाय शेर के लाने मन्नूर हॉस्पिटल और आयशा मैटर् सब्सक्राइब करने का मका जीने का एक प्लाइन किया है मैं मुबारक बात पेश करता हूं तो हमाम टीम को जिन्हों ने इतना शांदार तरीके से इतने ज्यादा तैदात में लोगों को यहां पर मोबिलाइज करके अर्गनाइज किया है मैं मुबारक बात पेश करता हूं साजित कल्यानी को जो आलम दिलेला बहुत अच्छा काम है में इसकी में जिराना आवाद में अवाम के तदीफ को हल दुनने के लिए वो जो पहल कर रहा है मैं अल्ला सुभानत कर से दूआ को हूं कि उनके इस महनत और उनकी पाविशं को ज कि इस वहां के लिए वहां के लिए शाजित भाई ने एक नया अवाई जिसमें हल्प रंसेशन काट भी इस बते मौपे पर देने का काम किया है आज कहीं लोगों को एक काट डिस्ट्रिबुट किया गया है बहुत सार एक सब दोसों लोग का के इस काट का फैदा उठाया है और मैं शाजित भाई को और एक प्रफ तैजल से मुबारक बात देता हूं अल्ला उनको कमें भी जे लेकिम आवे ग्रेट सक्सेस इन इस मूजर इन इस कॉलिटी के रहे हैं तो काट से क्या फैदा है मतलब इसमें कंसल्टेशन फीस 50% रहेगी जो मेरे आस्पिटल में है औ और लाब इनस्टिकेशन 10% डिस्कॉंट रहेगा और फार्मासी बिल्स में भी 10% डिस्कॉंट रहेगा इससे तो अवराल 10% मेडिकल 10% लाब एंग कंसर्टेशन फीस में 50% डिस्कॉंट रहेगा एक बहुत बड़ी सेविंग्स है गरिब के लिए आप सम्झा हजार रुप